Government Naukri Official में आप सबका स्वागत है। आज फिर एक नई अपडेट लेकर आया हूँ। ये जो भर्ती है वो सैनिक स्कूल से निकाली गई है। यहाँ सैनिक स्कूल से post graduate teacher, PGT teacher और ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की vecancy निकाली गई है। आइए हम एक एक करके इसकी सारी प्रोसीजर, अप्लाई प्रोसीजर और एजुकेशन क्वालिफिकेशन को जानते हैं। ये जो भर्तियाँ टीजीटी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर और पीजीटी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए है। ये जो vecancy निकली है वो सैनिक स्कूल से निकाली गई है। हम इसमें पूरा एजुकेशन क्वालिफिकेशन और अप्लाई प्रोसीजर के बारे में जान जानेंगे। तो ध्यान देने वाली बात यहाँ ये है कि ये जो पहली हम vecancy की बात करें तो यहाँ जो आपकी पे स्केल हर vecancy में पोस्ट ग्रेजुएट टीचर में जो रहेगी वो सैंतालीस हज़ार छः सौ तक रहेगी और इसमें आपको एज लिमिट भी दे दी गई है, इक्कीस से चालीस ईयर के बीच आपकी एज होनी चाहिए। जो पहली vecancy हमारी निकाली गई है वो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की vecancy है केमिस्ट्री के लिए ऑन रेगुलर बेसिस पे। ये जो एक जनरल और यूआर की पोस्ट है इसमें। वहीं एलिजिबिलिटी और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपको मास्टर डिग्री केमिस्ट्री पर होना चाहिए, कम से कम फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके उस डिग्री पर होना चाहिए और MSc in degree biochemistry from the recognise university board with six year study after matriculation. मतलब कम से कम आप ट्वेल्थ पास करने के बाद छः साल आपको केमिस्ट्री आपने पढ़ी हो तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और बीएड डिग्री, अगर आपके पास बीएड डिग्री है केमिस्ट्री से तब भी आप इसे अप्लाई करते हैं with three year teaching experience. और एमएससी अगर आपने केमिस्ट्री से किया हो तो तब भी आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे स्केल सैंतालीस हज़ार छः सौ दिया गया है और आपकी एज लिमिट इक्कीस से चालीस ईयर के बीच होनी चाहिए। वहीं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो स्टेट टीईटी एग्ज़ाम आपको क्वालिफाइड होना चाहिए, हायर क्वालिफिकेशन होना चाहिए रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में, एक्सपीरियंस होना चाहिए टीचिंग में और इंग्लिश मीडियम को आप पढ़ा सकते हैं और साथ में आपको अदर सर्कुलर एक्टिविटी और कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। वहीं अगली vecancy की बात करें तो ये पीजीटी टीचर मैथमेटिक्स की है, वहाँ एक जनरल और यूआर की vecancy है। वहीं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ मास्टर डिग्री मांगी है मैथमेटिक्स की और बीएड डिग्री भी मांगी है मैथमेटिक्स की। अगर आपने बीएड किया या मास्टर किया तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर आपने एमएससी भी किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे स्केल की बात करें तो पे स्केल इसमें भी सैंतालीस हज़ार छः सौ है और इसमें एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट दे दी गई है इक्कीस से चालीस ईयर के बीच इसकी एज लिमिट दे दी गई है। और इसमें आपको एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप एमएससी, बीएड और मास्टर डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अदर अदर क्वालिफिकेशन की बात करें तो कम से कम आपको इसमें भी स्टेट टीईटी एग्ज़ाम क्वालिफाइड होना चाहिए, हायर क्वालिफिकेशन होना चाहिए सब्जेक्ट में, टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। वहीं ability to teach English medium को आपको पढ़ाना आना चाहिए और कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए।
हाँ, ये डिज़ायर क्वालिफिकेशन इसमें दिया हुआ है। वहीं अगली vecancy की बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर फिजिक्स के लिए निकाली गई है, जिसमें एक जनरल और यूआर की vecancy है। इसमें भी फिजिक्स से आपको मास्टर डिग्री होनी चाहिए या बीएड आपने की हो फिजिक्स से और थ्री ईयर का टीचिंग एक्सपीरियंस हो आपका और एमएससी की हो फिजिक्स से, तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं बात करें तो डिज़ायर डिज़ायरेबल की, तो यहाँ भी आपको TT state TT teacher eligibility test qualified होना चाहिए। वहीं हायर क्वालिफिकेशन आप हर सब इस सब्जेक्ट में होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए और इंग्लिश मीडियम को आप पढ़ा सकें और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर और अदर सर्कुलर एक्टिविटी में आपको नॉलेज होना चाहिए। इसमें भी पे स्केल सेम दिया गया और एज लिमिट भी वही है। वहीं बात करें अगली vecancy की, तो इसमें TGT trained graduate teacher mathematics से निकाली गई है। एक एक एससी की पोस्ट है इसमें रिजर्व कैटेगरी के लिए एससी, और इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें ग्रेजुएट होना चाहिए मैथमेटिक्स से और बीएड की डिग्री हो तो भी चलेगा और बीएससी हो तो भी चलेगा। इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन बता दिया गया है। और बात करें तो पे स्केल की, इसमें जो पे स्केल दिया जाएगा चवालीस हज़ार नौ सौ तक दिया जाएगा। वहीं एज लिमिट यहाँ इक्कीस से पैंतीस ईयर तक दी गई है। डिज़ायरेबल की बात करें तो इसमें सेम है, इसमें हायर क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, सब्जेक्ट में एक्सपीरियंस होना चाहिए, इंग्लिश मीडियम को आपको पढ़ाना आना चाहिए और नॉलेज ऑफ कंप्यूटर होना चाहिए, उसको सर्कुलर एक्टिविटी का आपको प्रोफिशिएंसी होना चाहिए। इसमें टीटी एग्ज़ाम क्वालिफाइड नहीं मांगा है। वहीं अगली vecancy की बात करें तो टीजीटी सोशल साइंस के लिए निकली निकाली गई है ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए। इसमें भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको बीएड एम बीएड मांगा गया है, या तो आप ग्रेजुएट होना चाहिए पॉलिटिकल साइंस, जियोग्राफी या सोशोलॉजी में, और आपके पास या तो बीएड डिग्री है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी आपको must have qualified TET exam, state TET exam आपको क्वालिफाइड होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। पे स्केल इसमें चवालीस हज़ार नौ सौ दिया गया है। वहीं एज लिमिट इक्कीस से पैंतीस ईयर दी गई है। इसमें भी डिज़ायरेबल सेम ही है, आपको इंग्लिश मीडियम को कम से कम पढ़ाना आना चाहिए और कंप्यूटर का नॉलेज होना अनिवार्य है। वहीं अगली vecancy की बात करें तो ये जो निकाली गई है लेबोरेटरी असिस्टेंट की निकाली गई है केमिस्ट्री बेसिस पर, रेगुलर बेसिस पर। ये एसटी के लिए है ये vecancy. इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको साइंस और equivalent in chemistry with at least fifty percent marks from recognise university, तो आपको केमिस्ट्री आनी चाहिए कम से कम, उसकी आपको एक डिग्री मांगी है केमिस्ट्री की और फिफ्टी परसेंट मार्क्स उस डिग्री में होना चाहिए। वहीं इसमें पे स्केल पच्चीस हज़ार तक आपको दिया जाएगा। अप्लाई प्रोसीजर की बात करें तो आपको इसमें रहने के लिए रेंट फ्री रूम भी दिया जाएगा और अलाउंसेस भी दिए जाएंगे। अप्लाई प्रोसीजर है कि W W dot Sainik satara dot O R G की website पर जाकर आप यहाँ से फॉर्मेट डाउनलोड कर लीजिए और इस फॉर्मेट को आप अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के साथ लगाना है और उसका पीडीएफ बना के इस कॉलेज, इस स्कूल की ईमेल आईडी पर आपको सेंड कर देना है। ये फॉर्म आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है, लेकिन आपको जो फॉर्मेट मिलेगा वो W W dot Sainik Satara dot O R G की वेबसाइट पर ही मिलेगा। उस फॉर्मेट को निकाल के आपको फिल करना है और सारे डॉक्यूमेंट लगा के उसका एक पीडीएफ बना के इस ईमेल पर आपको सेंड कर देना है। ईमेल आईडी आपको दे दी गई है sainik S S at the rate red rediffmail dot com. इस मेल पर आपको अपनी सॉफ्ट soft copy सारी सेंड कर देना है पीडीएफ बना के। वहीं बात करें तो written test और डेमो interview का आपको एसएमएस या पोस्ट के ज़रिए आपको बता दिया जाएगा। यहाँ एक ध्यान देने वाली बात यह है, जब आप अपना written test देने जाएंगे तो आपको एक डीडी बनवा के, Demand Draft बनवा के ले जानी है सैनिक Principal of Sainik School Satara के नाम से। ये डीडी आपको तीन सौ रुपये की बनवानी है जनरल कैंडिडेट के लिए और सौ रुपये की बनवानी है SC/ST candidates के लिए। ये जब आप written test देने जाएंगे तब आपको ये देना पड़ेगा। Application की लास्ट डेट की बात करें तो पंद्रह मई दे दी गई। यहाँ जनरल टर्म एंड कंडीशन दे दी गई है, आप इसे अच्छे से पढ़ लें। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। याद रखें आपको पंद्रह मई के पहले पहले इसे अप्लाई करना है और आपका इसका फॉर्मेट जो निकालना है वो ऑफिशियल वेबसाइट से आपको इसका फॉर्मेट मिलेगा। W W dot Sainik Satara dot O R G की वेबसाइट से इसको फॉर्मेट निकालना है, अपने सारे डॉक्यूमेंट इसमें लगाना है और दिए गए मेल पर आपको पंद्रह मई के पहले सेंड कर देना है। तब आपको एसएमएस आएगा कि आपका एग्ज़ाम रिटर्न कब है, तो उस दौरान आपको एक डीडी बनवा के ले जाना है तीन सौ रुपये की जनरल कैंडिडेट के लिए और सौ रुपये की SC/ST candidate के लिए। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी है तो Government Naukri Official को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। यहाँ रोज़ अपडेट दी।